नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिरपरी दोस्तों पस्तेत हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महतोपून जानकारी को लेकर के जिहां पपीते के पत्ते का जूस पीकर कई बिमारियों को आप दूर भगा सकते हैं आज का हमारा यहीं टोपिक है आपने हमारी चैनल पर ही बहुत बार सुना होगा कि पपीता खाने के क्या-क्या फायदे होते हैं लेकिन आज हम आपको पपीता के पत्ते खाने के या फिर उसका जूस पीने के फायदे बताने वाले हैं क्या आप जानते हैं कि पपीते के पत्ते कई और शद्य गुनों से भरे हुए होते हैं आपके शरीर के जितने भी रोग हैं, वह पपीते के पत्तों के रस के इस्तिमाल से दूर हो सकते हैं, पपीते के पत्ते खाने में कड़वे लगते हैं, लेकिन उनमें कमाल के गून छुपे हुए होते हैं, पपीते के पत्तों में विटामिन A, B, C, D, E, इसके साथ साथ लिश्यम की मात्रा भी होती है इसमें इन दिनों वो लोग जो अपनी सेहत के प्रति जाग्रित हैं वे पपीते के पत्तों का इस्तिमाल करने लगे हैं इसके प्रयोग से घातक रोग जैसे कैंसर दिल की बिमारी डेंगु ब्लड शुगर तथा आतों में बसे पर जीवियों को नश्ट करने में सफलता मिलते है यह शरीर की रोग प्रतिरोधक शमता को भी बढ़ाता है पपीते की ताजी और छोटी पतियां शरीर से डिंगू के विशेले जहर को निकालने में मदद करते हैं पपीते की ताजी पतियों को पीश कर उसके रस को रोगी को पिलाने से को दे सकते हैं आए जानते हैं पपीते के पत्ते के किन किन रोगों को दूर करने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं और उसकी सेवन वीधि क्या होगे इसमें कैंसर रोधी गुण होते हैं जो कि इम्मुनिटी को बढ़ाने में बंदत करते हैं और सर्वाइकल कैंसर सामग्रियां होती हैं जो कि सुक्ष्म जीवों जैसे फंगस कीड़े परजीवी और कैंसर को शिकाओं के विभिन अन्य रूपों को बढ़ने से रोकती हैं इसके आलावा ये इम्मुनिटी को बढ़ाता है इन पत्तियों में सर्दी और जुकाम जैसे रोगों से लड़ने की होती है यह खून में वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स को बढ़ा देती है इन्ती मलेरिया गून मौजूद होते हैं पपीते के पत्तों में यह मलेरिया से लड़ने में प्रभावकारी है पपीते की पत्तियों का रास मलेरिया के लक्षनों को बढ़ने से रोकता है डेंगू में ये रामबान की तरह कारे करता है। डेंगू से लड़ने के लिए पपीते की पत्तियां काफी लाफकारी होती है। यह गिरते हुए प्लेटलेट को बढ़ाने, खून के ठके जमने तथा जिगर की शत्ति को रोकते हैं जो की डेंगू वाइरस के कारण हो जाता है। इसके अलावाई महावरी के दर्ध से छुटकारा दिलाता है। दर्ध को दूर करने के लिए एक काढ़ा बनाएए जिसमें एक पपीते की पत्ति को इमली, नमक, एक गलास पानी के साथ मिक्स कीजिए, फिर इसे उबालिए और जब काढ़ा बनकर ठंधा हो जाए तब इसे पी लीजे, इससे आपको आराम मिलेगा। ब्लड प्लेटलेट्स बढ़ जाती है इससे, यह जड़ी बुटी खून में ब्लड प्लेटलेट्स बढ़ा देती है, इसलिए पपीते के पत्ते के दो चमचरस को रोजाना कुछ दिनों तक पीना चाहिए, मुहासों को दूर करन फिर इसे पानी से धोलें, इस तरह से आपके चेहरे से पिंपल्स हट जाएंगे, इसके आलावा अगर आप पीते के पत्ते की चाय पियेंगे, तो आपके पेट से खोई ही भूख भी दोबारा वापस आ जाएगी, यानि कि आपका पाचन तंत्र तंदुरुस्त हो जाएग तो दोस्तों ये थी आज कि हमारी जानकारी आप सभी के लिए, अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे, एक और बेहद ही महत्तो पूने जानकारी को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों